और अब से ठीक एक घंटे बाद, बल्कि अब एक घंटे का भी समय नहीं रह गया है, चूँकि 11 बजे सदन की कार्यवाही शुरू हो जाती है और अभी दस बज के ग्यारह मिनट हुआ है। ठीक 11 बजे शुरू हो जाएगा, यानी सभी सांसद तकरीबन अपने अपने घरों से निकलने शुरू हो गए होंगे। किसी का नॉर्थ ब्लॉक में घर होगा, नॉर्थ एवेन्यू में, किसी का साउथ एवेन्यू में, किसी का रायसीना रोड में, किसी का फिरोज शाह रोड में, किसी का अकबर रोड में, किसी का पृथ्वीराज रोड रोड में। तो इन सारों सारे जगहों से, किसी का लोधी गार्डन में, इन सारों सारे जगह से सांसद निकलने लगे होंगे। हालाँकि जो नवनिर्वाचित सांसद हैं वो अभी होटल ताज में ठहरे हुए हैं और इसके साथ होटल अशोका में ठहरे हुए हैं। अलग अलग जगहों पर नवनिर्वाचित सांसद रुके हुए हैं, जो कि अपनी अपनी जगह से बस अब निकलना शुरू हुए कर दिए होंगे। 11 बजे से यह प्रक्रिया शुरू हो जाएगी, सदन की कार्रवाई शुरू कर दी जाएगी। आज प्रोटेम स्पीकर सभी नवनिर्वाचित सांसद सदस्यों को शपथ दिलाएँगे। यह प्रक्रिया दो दिन तक चलेगी। क्योंकि आप जानिए 542 सांसदों को शपथ दिलानी है, तो प्रक्रिया दो चलनी, दो दो दिन तक चलनी है और एक सांसद को शपथ लेने में तकरीबन 10 से 11 मिनट का वक्त लगता है। और आवेश उस्मानी इस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए हैं। सीधे आवेश, जरा बताइए कि अब से 11 बजे ठीक एक घंटे बाद, अब एक घंटे का समय भी नहीं रह गया, 50 मिनट बाद कार्रवाई तो शुरू हो जाएगी। आज क्या क्या होना है बताइए।
जी बिल्कुल, सबसे पहले तो संसद का सत्र शुरू होने जा रहा है और कांग्रेस की तरफ से एक बड़ी खबर ये आ रही कि कांग्रेस ने अभी तक संसदीय दल का नेता का चुनाव जो है वो नहीं किया है। पिछली बार मल्लिकार्जुन खड़गे जो थे वो संसदीय दल के नेता थे, वो इस बार चुनाव हार गए। उसके बाद से ये संसदीय दल का नेता चुना जाना था, मगर अभी तक संसदीय दल का नेता नहीं चुना गया। और हमारे सूत्र जो हैं वो हमको ये खबर बता रहे हैं कि संसदीय दल का नेता जो है राष्ट्रपति के अभिभाषण से पहले जो है कांग्रेस जो है वो चुन सकती है। हालाँकि कई नाम इस दौर में आगे चलें, क्योंकि कांग्रेस की तरफ से अगर बात करें तो कई बड़े नेता जो हैं वो चुनाव हार गए। मल्लिकार्जुन खड़गे हैं, ज्योतिरादित्य सिंधिया हैं, खुद पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह जो हैं वो भी चुनाव चुनाव में खड़े नहीं हुए, चुनाव ही नहीं लड़ा था उन्होंने इस बार। तो कई बड़े नेता जो हैं कांग्रेस के इस बार संसद नहीं पहुंचेंगे। इस तरह से बीजेपी के भी कई बड़े नेता जो हैं वो संसद में इस बार नहीं देखने को मिलेंगे। जैसे मुरली मनोहर जोशी हैं, लाल कृष्ण आडवाणी हैं, उमा भारती हैं, सुषमा स्वराज हैं और कई बड़े नेता, तमाम बड़े नेता जो हैं वो बीजेपी की तरफ से भी जो हैं वो संसद में इस बार देखने को नहीं मिलेंगे। बीजेपी के बड़े नेताओं के बिना ही बीजेपी को इस बार संसद में पहली बार ऐसा होगा कि जो पार्टी बनाने में जिनकी बड़ी भूमिका रही है, अहम भूमिका रही है, उनके बिना पहली बार संसदीय सत्र जो है वो बीजेपी शुरू करेगी। मगर कांग्रेस की अगर बात करें तो कांग्रेस की तरफ से अभी तक संसदीय दल का नेता नहीं चुना गया। और सबसे बड़ी बात यह कि संसदीय संसदीय सत्र शुरू होने में थोड़ा सा समय बचा है और खबर यही आ रही है कि वो 20 तारीख तक अपना संसदीय दल का नेता जो है वो चुन सकते हैं। फिलहाल आज जो है सभी सांसदों, जो नवनिर्वाचित सांसद हैं या सांसद हैं, उनको जो है शपथ दिलाई जाएगी। कल भी शपथ ग्रहण समारोह चलता रहेगा। उसके बाद 20 तारीख को जो है वो राष्ट्रपति का भी भाषण होगा और फिर उसके बाद संसद जो है सुचारू।
और ये सीधी तस्वीरें हम आवेश दिखा रहे हैं। राष्ट्रपति यहाँ पर आ चुके हैं और देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी ये सभी यहाँ उपस्थित हैं और अभी यानी राष्ट्रपति भवन में है देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। ये सीधी तस्वीरें देख रहे हैं। राष्ट्रपति भवन में मौजूद देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अब से थोड़ी देर में संसद की कार्रवाई शुरू हो जाएगी। ठीक 11 बजे, जैसे ही 11 बजेंगे संसद की कार्रवाई शुरू हो जाएगी। ये उसके पहले की तस्वीर आप देख रहे हैं। देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद, ये एक औपचारिकता है। कार्रवाई शुरू होने से पहले देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी राष्ट्रपति भवन जाते हैं या कोई भी प्रधानमंत्री हो वो जाएगा। आज संसद का पहला दिन है और कई विधेयकों पर नजर होगी। देखिए राष्ट्रपति फ्रंट पर है और ठीक सामने आप देख रहे होंगे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में लगातार दूसरी बार सरकार बनने के बाद संसद का पहला सत्र आज यानी 17 जून से शुरू हो रहा है। इसी सत्र में मोदी सरकार के दूसरे कार्यकाल का पहला बजट भी पेश किया जाएगा। इस बजट सत्र के पहले दो दिन नवनिर्वाचित सांसदों को pro tem speaker doctor Virendra Kumar शपथ दिलाएँगे। बुधवार को नए लोकसभा अध्यक्ष का चुनाव होगा। इसके बाद राष्ट्रपति बृहस्पतिवार को दोनों सदनों के साथ संयुक्त बैठक करेंगे। निर्मला सीतारमण बतौर वित्त मंत्री 5 जुलाई को केंद्रीय बजट पेश करेंगी। इस बार का जो संसद सत्र है वो 40 दिन तक चलेगा, 40 दिन तक चलेगा। राष्ट्रपति भवन से सीधी तस्वीरें और अब से थोड़ी देर में ही
महोदय, आपकी अनुमति हो तो समारोह का समापन किया जाए।
और देखिए, एक प्रक्रिया होती है, राष्ट्रपति ने सिर्फ प्रोटेम स्पीकर को शपथ दिलाई है। चूँकि जब ये शपथ लेंगे प्रोटेम स्पीकर, उसके बाद ही वो तो शपथ दिला सकेंगे। तो ये प्रक्रिया सिर्फ इसलिए रखी गई थी कि राष्ट्रपति प्रोटेम स्पीकर को शपथ दिला सके। ये एक प्रक्रिया होती है। और, और अब ये सभी 11 बजे पार्लियामेंट चले जाएँगे। देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस वक्त उनके साथ मौजूद थे। तो प्रोटेम स्पीकर ने शपथ ले ली है, राष्ट्रपति ने उन्हें शपथ दिलाई है। वीरेंद्र कुमार, डॉक्टर वीरेंद्र कुमार, ये सबसे वरिष्ठ सांसद हैं। देखिए, अब ये जो चार तस्वीर देख रहे हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद, उपराष्ट्रपति और pro tem speaker doctor Virendra Kumar, जिनको अब से थोड़ी देर पहले देश के राष्ट्रपति ने शपथ दिलाई है। तो अब यानी जिसे शपथ दिलानी है उसने शपथ ले ली है, राष्ट्रपति ने शपथ दिलाई है और पहला दिन और पहला शो यानी पार्लियामेंट की हर खबर हम आपको सबसे पहले बताएँगे। ठीक 11 बजे शपथ ग्रहण की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। और अब कुछ प्रादेशिक खबरों का रुख कर लेते हैं। एक्शन में।